नमस्कात दोस्तों माचलWow उस्वागेथ आपकाम्नन चनल्ड में आज में आपको बता जो रहा हूं क्यों च्किवीकlla्ण क में कस्टम wicht़से करें सबसे पहले हमें जानाव का Google में Google में जाके हम सच करेंगे Lingo Jam, Lingo Jam एक ऐसी वेबसाइट है जहां से हम कस्टम फोन जनरेट कर सकते हैं तो चली सच करते हैं Lingo Jam अब fancy text generator open करेंगे उसके बाद जो भी हम type करना चाहते हैं Suppose मैं अपना नाम लिख रहा हूं आलोग टेक लोग जैसे या लोग टेक लोग हूंगा नीचे काफी सारे custom fonts अवेलेबल है वहाँ साब जो आपको परसंद आए आप उसको कोपी कर लेए Suppose मैं यह style कोपी कर रहा हूं कोपी करने के बाद अब हम जाएंगे जहां भी जैसे आप क्युक में यूज करना चाहते हूं तो आप क्युक में जाना है हमें क्युक में जाके अब मैंने ओलडी वीडियो बना के राखिए जस्ट अब मैं उसे duplicate and edit करूंगा और जो पहले से fonts available है मैं उसको erase करके add text में जाके इसको delete कर दूँगा और जो हमने copy की थी उसको यह paste कर दूँगा ओके देखिए font आ गया काफी unique लग रहा है और एकी चीछ देख देके अंबोर हो गये तो कुछ नया आ गया है तो आप try कर सकते हो और काफी सारे fonts available है हम जाके नीचे चेक कर सकते हैं तो suppose मैं दूसरे example के लिए मैं दूसरा font copy कर रहा हूं and quick में जाके उसको paste करेंगे तो चलिए copy यहां से erase करते हैं और इसको replace करते हैं and paste करते हैं तो देखिए बदल गया एक काफी unique लग रहा है इसी तरह काफी सारे fonts है आप देख सकते हो तो हम काफी सारे fonts यूज़ करते हैं अपने वीडियो को अच्छी तरह बना सकते हैं and अलग-अलग custom font यूज़ कर सकते हैं अगर आप status creator हो तो आपके लिए बहुत अच्छी news है आप जाके try कीजिए and custom font use कीजिए quick में काफी लोग ने मुझे कहां कि भाई आप कैसे करते हो तो ए वीडियो उनके लिए dedicated है यह है first trick custom font generate करने का एक है website and second है application लिस्टोर पे कई सारे ऐसे application available है जस्ट आपको search करना है fancy text generator आप जाके download कर सकते हो and काफी सारे fonts generate कर सकते हो custom fonts तो चलिए for example मैंने एक already download करके रखा है तो आपको मैं बता जूँ कैसे use किये जाए for example application open कर लिया है तो by default यहाँ hello type किया हुआ है अब हमें कोई भी जो भी font हमें पसंदे उसको select कर लेंगे select करके just हमें copy text पे click करना है and I have directly whatsapp पे भी share कर सकते है तो suppose मैं भी copy text कर लिया and हमें quick में use करना है तो हम जाएंगे face quick में and वहाँ जाके just मैं इसको replace कर दूँगा edit text पर जाके मैं इसको delete परूँगा and जो हमने copy किया था उसको यहाँ paste कर दूँगा तो देखिए जो हमने copy गी थी यहाँ paste हो गई है and अलग लग रहा है unique लग रहा ह and अगर आपको कोई video तो आप मुझी comment में पुछ सकते हो मैं उसका reply ज़र दूँगा फिर से होंगा आपके पास एक नहीं video के साथ तब तक have a good time